दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि हमारे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, इसके लिए आपको हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये वाला सब्सक्राइब का बटन आपको रेड कलर में दिख रहा होगा। एक बार आपने इसको सब्सक्राइब कर लिया तो ये ऑटोमेटिकली ग्रे कलर में कन्वर्ट हो जाएगा और इसके हिसाब से आप अपनी नोटिफिकेशन को एडजस्ट कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आप सबको पता है कि हम China से काफ़ी सारे गुड्स को इंपोर्ट कराते हैं, लेकिन जब एक्सपोर्ट की बारी होती है तो काफ़ी कम ही गुड्स को हम एक्सपोर्ट कर पाते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, जो आपका trade deficit है वो काफ़ी ज़्यादा है China के साथ। स्पेशली मैं बता दूं कि हमारे देश के अंदर जितना भी trade deficit रहता है उसका करीब करीब वन थर्ड trade deficit अकेले China के साथ रहता है। तो आप सोच के देखिए कि China के साथ हमारा trade deficit कितना ज़्यादा है। तो आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे इसी पर्टिकुलर trade deficit के बारे में। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ सामने आई है कि जो 2019-20 का ये वित्तीय वर्ष गया है, यहाँ पर भारत और China के बीच में जो trade deficit है उसमें गिरावट आई है। और ये क्यों आई है, ये trade deficit कितना हुआ है, इन सभी चीज़ों के बारे में जानेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है, StudyIQ लाए आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप इस न्यूज़ में देख सकते हो, India's trade deficit with China reduces to 48.66 billion dollar in financial year 2019-20। तो ये 48.66 बिलियन डॉलर आ चुका है। तो सबसे पहले आप ये समझिए कि trade deficit का मतलब क्या होता है। बहुत ही सिंपल कहने का यहां पर यह मतलब होता है कि हमारा देश जितना भी इंपोर्ट कराता है बाहर के देशों से, जब ये इंपोर्ट की वैल्यू ज़्यादा होती है किसके मुकाबले, जो वैल्यू के गुड्स हम एक्सपोर्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं कहता हूं कि हमने China से 150 रुपीस के गुड्स को इंपोर्ट कराया और हमने सिर्फ 100 रुपीस के गुड्स को ही एक्सपोर्ट किया China में, तो यहां पर trade deficit कितना बन जाएगा, 50 रुपीस का। तो ये आपका trade deficit हो गया। एक और चीज ध्यान रखिएगा, trade deficit को ही कहा जाता है नेगेटिव बैलेंस ऑफ ट्रेड। तो यहां पर इसको हम नेगेटिव बैलेंस ऑफ ट्रेड भी कहते हैं। तो यहां पर हुआ क्या है बेसिकली, 2017-18 में अगर आप देखिए तो हमारा जो trade deficit था China के साथ ये था करीब आपका 63 बिलियन डॉलर, जो कि 2018-19 में घटकर हो गया था आपका 53.56 बिलियन डॉलर। और ये जो आपका पिछला वित्तीय वर्ष गया है 2019-20, यहां पर फर्दर ये गिर गया है और ये अब हो गया आपका 48.66 बिलियन डॉलर। और ध्यान रखिएगा यहां पर अभी जो बीच में टेंशन चल रही हैं भारत China के बीच में, जिसके थ्रू यहां पर भारत सरकार ने कई सारे कदम लिए हैं, China से जो इंपोर्ट आता है उसको बैन करने के लिए, तो अभी उसका असर आपको नहीं दिख रहा होगा, क्योंकि ये वाला जो आपका डेटा है ये है आपका अप्रैल 2019 से लेकर मार्च 2020 तक, तो यहीं तक का ये डेटा है। आगे क्या डेटा आएंगे वो तो हम बाद में जानेंगे, लेकिन हम फर्दर यहाँ पर बात कर लेते हैं हुआ क्या क्या है। तो यहाँ पर जो मैंने आपको डेटा बताया कि जो ट्रेड डेफिसिट आपका गिर रहा है ये अब 48.66 बिलियन डॉलर हो गया है। तो यहाँ पर आपके मन में एक सवाल आना चाहिए कि ये जो ट्रेड डेफिसिट में गिरावट हो रही है ये किस वजह से हो रही है? क्या भारत ज्यादा एक्सपोर्ट कर रहा है इसलिए ये ट्रेड डेफिसिट गिर रहा है, या फिर भारत जो इंपोर्ट कराता है China से उस इंपोर्ट में कमी आई है इसकी वजह से हुआ है? तो इसका आंसर है दोस्तों कि हम जो इंपोर्ट कराते थे China से उसमें यहां पर कमी आई है, जिसकी वजह से यहां पर ट्रेड डेफिसिट में भी आपको कमी आती हुई दिख रही होगी। तो यहां पर मैं आपको दिखा सकता हूं कि 2019-20 में जब हमारा ट्रेड डेफिसिट 48.6 बिलियन डॉलर हो गया है, तो इस समय हमने क्या किया था, एक्सपोर्ट कराया था करीब 16 बिलियन डॉलर के गुड्स को, लेकिन जो हमने इंपोर्ट कराया था वो हुआ था आपका 65.26 बिलियन डॉलर, और इसको अगर आप माइनस कर दोगे तो ये आपकी वैल्यू आ जाएगी 48.66 बिलियन डॉलर। अब मैं आप आता हूं आपको इस पर्टिकुलर ग्राफ के ऊपर। आप देख सकते हैं यहाँ पर 2017-18 में जो हमारा इंपोर्ट है China के थ्रू, आप देखिए ये लगातार बढ़ते बढ़ते करीब हो गया था 76.4 बिलियन डॉलर। मतलब हम इतने रुपए के इतने वैल्यू के गुड्स को हम China से मंगा रहे थे, दैट इज 76.4 बिलियन डॉलर, और ये गिर के अब आपका देखिए हो चुका है 65.3 बिलियन डॉलर। और अगर हम एक्सपोर्ट की बात करें तो हमारा जो एक्सपोर्ट है China के साथ वो लगभग कांस्टेंट रहा है, करीब 15-16 बिलियन डॉलर के आसपास रहा है, आप ये देख सकते हैं। और अब क्योंकि यहाँ पर हमने इंपोर्ट कम किया है, जिसकी वजह से आप क्लियरली देख सकते हो कि जो हमारा ट्रेड डेफिसिट है उसमें यहाँ पर गिरावट हुई है। अब हम बात करेंगे कुछ India China Trade के बारे में कि क्या-क्या ट्रेड होता है, कितना ट्रेड होता है। तो आपको पता होगा कि China ने डब्ल्यूटीओ को, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन किया था दिसंबर 2001 में। तो यहां पर अगर आप देखिए तो 2001 में भारत और China के बीच में सिर्फ 1.49 बिलियन डॉलर के ट्रेड्स होते थे, लेकिन ये होते होते आप देखिए अब जाकर हो गया है करीब 84 बिलियन डॉलर के ट्रेड, मतलब कि कितना तेजी से यहां पर ट्रेड बढ़ा है। लेकिन इसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज नोटिस करने वाली ये है कि ये जो हमारा ट्रेड बढ़ा है ना, ये आप देख सकते हो, ये ग्रे कलर वाला कर्व दिखा रहा है कि भारत और China में कितना ट्रेड हुआ है बेसिकली। तो ये लगातार बढ़ता गया है 2000 के बाद से। लेकिन यहां पर आपको नोटिस करने वाली चीज है कि जो हम एक्सपोर्ट करते हैं वो लगभग हमारा उसमें इजाफा नहीं हुआ है। ये जो आप ब्लू कलर वाला बार देख रहे हो ये दिखा रहा है एक्सपोर्ट को, तो यहां पर हमारा एक्सपोर्ट में कुछ ज्यादा इजाफा नहीं हुआ है। लेकिन आप दूसरी तरफ ये जो ऑरेंज कलर वाला बार है आप इसको देखिए, ये इंपोर्ट को दर्शा रहा है कि हम China से कितना इंपोर्ट कराते हैं। तो आप देख सकते हैं क्लियरली कि 2000 के बाद से जो इंपोर्ट है China से वो बहुत तेजी से बढ़ा है और इसकी वजह से ये जो येलो कलर वाला कर्व है वो लगातार नीचे जा रहा है। और ये येलो कलर वाला कर्व क्या दिखा रहा है, ये हमारा दिखा रहा है बैलेंस ऑफ ट्रेड को, मतलब कि यहां पर हमारा ट्रेड डेफिसिट बढ़ता गया है जैसे जैसे हमने इंपोर्ट ज्यादा करना स्टार्ट किया है। और यहां पर एक और इंपॉर्टेंट चीज है कि अगर हम China और के साथ हम कंपेयर करें कि जितना भी हम इंपोर्ट करते हैं चाइना से, तो आप देखिए करीब 14 परसेंट, वन फोर, फोर्टीन परसेंट यहाँ पर चाइना से अकेले हम इंपोर्ट करते हैं। मतलब कि भारत के लिए China one of the largest trading partner है। लेकिन अगर आप चाइना के पर्सपेक्टिव से देखिए तो भारत इलेवेंथ नंबर पर आता है ट्रेडिंग पार्टनर्स के टर्म्स में। मैं आपको दिखा सकता हूं, आप ये क्लियरली देख सकते हो कि जो चाइना के मेजर ट्रेडिंग पार्टनर्स हैं वो हो गए आपके यूरोपियन देश, आसियान देश हो गया, यूएस हो गया, जापान हो गया, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, और इंडिया काफ़ी नीचे आता है। मतलब कि यहाँ पर इंडिया का जो स्थान है चाइना के ट्रेड के साथ वो काफ़ी नीचे है, लेकिन हमारी जो डिपेंडेंसी है वो यहाँ पर आप क्लियरली ज़्यादा देख पाओगे। अब यहाँ पर बात आती है कि हम चाइना से कौन-कौन से गुड्स को इंपोर्ट कराते हैं। तो यहाँ पर कई सारे आइटम्स के मैंने नाम लिख रखे हैं। बेसिकली आप कह सकते हो एक तरह से जो सेमी फिनिश्ड गुड्स होता है और जो फिनिश्ड गुड्स होते हैं उसका यहाँ पर हम ज़्यादा इंपोर्ट कराते हैं, जो कि आप नाम यहाँ पर देख सकते हो। अगर हम एक्सपोर्ट की बात करें, हम चाइना को क्या-क्या चीज़ें एक्सपोर्ट करते हैं, तो ज़्यादातर क्या होता है जो रॉ मटेरियल वाली चीज़ें होती हैं वो हम ज़्यादा एक्सपोर्ट करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो क्लियरली पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हो गया, कॉटन, ऑर्गेनिक केमिकल्स, इस तरह की चीज़ें हम ज़्यादा एक्सपोर्ट करते हैं चाइना में। अब दोस्तों हम देखते हैं कि यहाँ पर सरकार क्या कर रही है इस पर्टिकुलर ट्रेड डेफिसिट को घटाने के लिए, क्योंकि आपने देखा होगा अगर आप भारत और यूएस का ट्रेड देखिए तो लगातार जो डोनाल्ड ट्रंप हैं उनके द्वारा लगातार कोशिश की जाती है कि जितना ट्रेड डेफिसिट है इंडिया के साथ उसको कम किया जाए, क्योंकि आपको पता है कि यूएस के साथ हमारा ट्रेड सरप्लस है, हम ज़्यादा एक्सपोर्ट करते हैं यूएस को। तो यहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा लगातार कोशिश की जाती है कि इस ट्रेड डेफिसिट को कम किया जाए। तो हम क्या कर रहे हैं बेसिकली चाइना के प्रति यहाँ पर ट्रेड डेफिसिट को कम करने के लिए। तो सबसे पहली बात, ये जो कंसर्न है वो लगातार सरकार चाइना के साथ उठाती रहती है, लेकिन सरकार यहाँ पर कुछ ऐसे स्टेप्स ले रही है, जैसे कि एक होता है आपका टेक्निकल रेगुलेशंस। यहाँ पर सरकार कई तरह के टेक्निकल रेगुलेशंस लगा सकती है जिसके थ्रू यहाँ पर जो इंपोर्ट होता है चाइना से हमारे देश के अंदर उसको काफ़ी हद तक रोका जा सकता है। दूसरा होता है आपका क्वालिटी नॉर्म्स। जैसे कि आपको पता है कि चाइना की जब बारी आती है तो कई सारे लो क्वालिटी के प्रोडक्ट्स यहाँ पर इंपोर्ट कराए जाते हैं चाइना से। तो यहाँ पर ये जो क्वालिटी कंसर्न्स हैं उसके उसके थ्रू भी हम यहाँ पर रोक लगा सकते हैं। तो अभी क्या कर रही है सरकार, लगभग 371 प्रोडक्ट्स को आइडेंटिफाई किया जा चुका है टेक्निकल रेगुलेशंस के लिए, और जिसमें ऑलरेडी करीब 150 प्रोडक्ट्स के ऊपर जो यहाँ पर रोक लगानी है जिसकी वैल्यू करीब 47 बिलियन डॉलर के वर्थ के गुड्स हैं, यहाँ पर सरकार इसको ऑलरेडी फॉर्मुलेट कर चुकी है। प्लस साथ में करीब 50 गुड्स के ऊपर यहाँ पर सरकार क्वालिटी कंट्रोल लगाने वाली है। ठीक है, इसके ऊपर ऑलरेडी आई थिंक लगाया भी जा चुका है पिछले एक सालों में। जैसे कि आप देख सकते हो इलेक्ट्रॉनिक गुड्स हो गया, टॉयज हो गए, एयर कंडीशनर्स हो गए, कंडीशनर्स हो गए। तो इस तरह की जो चीजें हैं यहाँ पर सरकार क्वालिटी कंट्रोल ला रही है। और पिछले कुछ दिनों में तो यहाँ पर जैसा कि आपने टेंशन्स देखा है भारत और चाइना के बीच में, इसको देखकर तो सरकार काफी हद तक कदम बढ़ा रही है। जैसे कि मैंने कई सारे वीडियोस बनाए हैं जहां पर सरकार ने एंटी डंपिंग ड्यूटीज लगाना स्टार्ट कर दिया है। मैंने कई सारे वीडियोस हैं जैसे कि टायर के ऊपर हो गया, स्टील के ऊपर हो गया, इस तरह के कई सारे प्रोडक्ट्स पर लगातार सरकार यहां पर एंटी डंपिंग ड्यूटी सरकार लगा रही है। वो सारे वीडियोज आप देख लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा कि एंटी डंपिंग ड्यूटीज होता क्या है। बेसिकली ये हमारे जो डोमेस्टिक मार्केट है इसको डिस्टॉर्ट करते हैं, हम इसको परेशान करते हैं, तो कहीं ना कहीं इसकी तरफ सरकार बढ़ी है। अब जाने से पहले मैं आपको एफडीआई के बारे में भी बता देता हूँ दोस्तों कि यहाँ पर चाइना से हमारे देश के अंदर कितना एफडीआई आया है। तो आप क्लियरली यहाँ पर देख पाओगे कि 2016-17 में चाइना से करीब 277 मिलियन डॉलर का एफडीआई आया था। 2017 में ये काफ़ी बढ़ गया था, करीब 350 मिलियन डॉलर के एफडीआई हमारे देश के अंदर आए थे चाइना से। लेकिन पिछला जो 2018-19 का जो वित्तीय वर्ष था इसमें एफडीआई में कमी आई थी और ये करीब 229 मिलियन डॉलर हो गया था। और अगर आप 2019-20 की बात करिए ये तो बहुत कम होता गया था, करीब 163 मिलियन डॉलर। मतलब कि जो पिछला वित्तीय वर्ष गया है 2019-20 का, यहां पर चाइना से जो एफडीआई आया है हमारे देश के अंदर ये काफी कम हो गया है, अराउंड 163 मिलियन डॉलर। और अगर मैं बात करूं पिछले 20 सालों की, तो टोटल जो एफडीआई की अगर आप बात करिए चाइना के साथ, so it has been around 2.38 billion dollar. और एक और चीज मैं आपको बता दूं कि यहां पर लगातार जो ट्रेड डेफिसिट है, सिर्फ चाइना के साथ नहीं पूरे विश्व भर के साथ जो भारत का ट्रेड डेफिसिट रहता है, ये जो पिछला महीना गया है इसमें भी काफी गिरावट आई है। मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बनाया था कि करीब 3.15 बिलियन डॉलर रहा है और उसका सबसे बड़ा कारण है जो कोरोना वायरस है, लॉकडाउन है, जिसकी वजह से इंपोर्ट एक्सपोर्ट नहीं हो पा रहा है। तो यूजुअली क्या होता था कि हमारा हर महीना 15 बिलियन डॉलर का ट्रेड डेफिसिट रहता था, लेकिन यहाँ पर पिछले महीने ये सिर्फ अराउंड 3 बिलियन डॉलर का ही ट्रेड डेफिसिट रहा है। इसको अगर आप चाहें तो ये वाला वीडियो देख लीजिएगा। आई होप दोस्तों आज का वीडियो था regarding trade deficit with China, यहाँ पर आपको कुछ जानने को मिला होगा। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरा ये कोर्स परचेज कर सकते हैं, दैट इज 1000 एमसीक्यू इकोनॉमी। यहाँ पर मैं स्टैटिक पार्ट इकोनॉमी का बताता हूँ ताकि जो कॉन्सेप्ट्स हैं इकोनॉमी के वो आपके क्लियर हो सकें। आपको सैंपल वीडियो, इंट्रोडक्शन वीडियो दोनों स्टडी आईक्यू ऐप पर मिल जाएंगे, आप वहां से जाकर परचेज कर सकते हो। किसी भी इंक्वायरी के लिए आप मुझसे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पर जुड़िए, यहाँ पर भी मैं डेली एक एमसीक्यू डालता हूँ, आप स्टोरीज में जाकर प्ले कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.